नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube चैनल पीएफपी में। आज हम Deepak Nitrite के बारे में चर्चा करने वाले हैं। स्टॉक हमें 5% क्रैश होता हुआ नजर आता है। ऑलरेडी स्टॉक में अच्छी खासी गिरावट हो चुकी है। 3000 के लेवल पे ट्रेड कर रहा था और फिलहाल ये स्टॉक 40% नीचे 1750 के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आता है। तो क्या यहाँ पर हमें गिरावट बढ़ती हुई नजर आ सकती है? तो ऐसे सिचुएशन में एज ए रिटेल इन्वेस्टर हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर्स पर नज़र डाल देते हैं। नेट सेल्स हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 28% बढ़ता हुआ नजर आता है। नेट प्रॉफिट में 8% की गिरावट देखने को मिली है। एबिटा भी हमें 10% नीचे जाता हुआ नजर आता है। क्लियरली रिजल्ट्स अच्छे नजर नहीं आते क्योंकि सेल्स तो ऊपर गया है लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी में गिरावट देखने को मिल रही है। मतलब नेट प्रॉफिट मार्जिन में अच्छी खासी गिरावट दिखाई पड़ती है। फंडामेंटल्स के बारे में बात करें, सेगमेंट वाइज रेवेन्यू ब्रेकअप के बारे में बात करें तो फेनोलिक से 66.6% का रेवेन्यू आता है, बेसिक केमिकल से 15.6%, फाइन एंड स्पेशलिटी केमिकल से 11.5%, परफॉर्मेंस प्रोडक्ट से 6.2%। अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट ब्रेकअप के बारे में बात करें तो फेनोलिक से 62.4% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट आता है, basic chemical 17.7%, fine and speciality chemical 17.1% और परफॉर्मेंस प्रोडक्ट्स 2.5%। लोकेशन वाइज ब्रेकअप के बारे में बात करें, इंडिया से 70.8% का रेवेन्यू आता है, यूरोप से 13.4%, एशिया से 10.8%, यूएसए 4.4%। तो मेन फोकस डोमेस्टिक बिजनेस पे और आपको यहाँ पर इंटरनेशनल बिजनेस भी अच्छा खासा नजर आता है। फंडामेंटल रेशियोज के बारे में बात करें, आर ओ ई 33% है, आर ओ सी 37% है, जो कि अपने एवरेज से कहीं ज़्यादा ऊपर है, बहुत अच्छे नंबर्स हैं। नेट प्रॉफिट मार्जिन ऑलमोस्ट 18% है और ओवर द इयर्स कंपनी अपने मार्जिन को बढ़ा पाई है, जो कि अच्छी बात है। डेट टू इक्विटी 0.25 है। ओवर द टाइम यहाँ पर डेट टू इक्विटी हमें कम होता हुआ नजर आता है, तो फंडामेंटल रेशियोज तो अच्छे नजर आते हैं। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे फाइनेंशियल ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। रेवेन्यू कंटिन्यूअसली बढ़ता हुआ नजर आया, प्रॉफिटेबिलिटी हमें कंटिन्यूअसली बढ़ता हुई नजर आती है। 2019 में 170 करोड़ का प्रॉफिट था और फिलहाल 1070 करोड़ का प्रॉफिट पहुंच चुका है, जो कि क्लियरली बहुत अच्छी बात है। बहुत अच्छी ग्रोथ हमें पिछले 4-5 सालों में ही दिखाई पड़ती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें तो टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 45.72%, जिसमें से कुछ भी प्लेज नहीं है। Mutual fund 6%, other DII 4%, FII 9%, retail and other category 35%। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न मेरे हिसाब से बेस्ट नहीं है क्योंकि प्रमोटर के पास एक तो 50% से कम इक्विटी है और इंस्टीट्यूशंस का इंटरेस्ट है, नहीं है ऐसा नहीं है, लेकिन कम इंटरेस्ट नजर आता है क्योंकि रिटेलर्स के पास 25% की इक्विटी नजर आती है।
एनालिस्ट के रेटिंग के बारे में बात करें तो 12 एनालिस्ट ने स्टॉक को कवर किया, जिसमें से 66% का मानना है कि खरीदारी करनी चाहिए। हायर साइड पे 73% का अपसाइड है, मीडियन 40% का अपसाइड है और लोअर साइड पे 11% की गिरावट बताई जा रही है। 24,000 करोड़ की मार्केट कैप है, एक मिड कैप कंपनी है, 22 का पीई रेशियो है। वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है, बहुत ज़्यादा सस्ता नहीं है, ठीक ठाक वैल्यूएशन दिखाई पड़ता है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि 3000 के लेवल से स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है और फिलहाल ये स्टॉक हमें 1750 पर ट्रेड करता हुआ नजर आता है। एक चैनल में ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है और लोअर रेंज पे फिलहाल ये ट्रेड करता हुआ नजर आता है। अपने सारे मूविंग एवरेज के नीचे है, 100 डेज के मूविंग एवरेज ने भी क्रॉस ओवर कर दिया है, मतलब वीकनेस है, वीकनेस लंबे समय से और वीकनेस हमें बढ़ती हुई नजर आ सकती है। डेली आरएसआई 34 का लेवल है, मोमेंटम नीचे के साइड पे है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे 100 वीक्स के मूविंग एवरेज पर ये सपोर्ट लेने की कोशिश करता हुआ नजर आता है। ऑलरेडी पहले भी कई बार ये सपोर्ट लेकर हमें ऊपर जाता हुआ नजर आया। अगर ये सपोर्ट टूट जाता है तो अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल सकती है। वीकली आरएसआई 35.78 है, ओवरसोल्ड कंडीशन दिखाई पड़ती है। मंथली चार्ट के बारे में बात करें तो मंथली चार्ट पर आप देख पाएंगे इसका जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट था एक्चुअली ऑलरेडी हमें टूटता हुआ नजर आता है। ये गिरावट देखने को मिली, ये बाउंस आया, फिर से यहाँ पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आया और फिलहाल दीपक नाइट्रेट ऑलरेडी उस सपोर्ट के नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आता है। मंथली आरएसआई 52 का लेवल है, मोमेंटम जो इतना ज़्यादा स्ट्रांग चल रहा था एक दो साल से वो फिलहाल हमें खत्म होता हुआ नजर आता है। इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट लेवल्स नज़र आते हैं। सबसे पहले सपोर्ट के बारे में बात करते हैं जो कि करंट मार्केट प्राइस पर ही है, 1750 के आसपास का सपोर्ट है। यहाँ पर बड़ी रैली देखने को मिली, दो महीने शांति देखने को मिली, फिर से तेज़ी देखने को मिली। तो ये जो सपोर्ट था यहाँ पर 1750 का लेवल था, यहाँ पर भी आप देख पाएंगे इसी जोन से हमें ये बाउंस बैक देखने को मिला है। रेजिस्टेंस के बारे में बात करें दो हज़ार के आसपास रेजिस्टेंस है। यहाँ पर पहले ये होल्ड करने की कोशिश कर रहा था लेकिन फिलहाल इसके नीचे आता हुआ नजर आता है। वीकली चार्ट पर हमें बेहतर तरीके से समझ में आएगा। वीकली चार्ट पर आप देख पाएंगे 2000 पहले सपोर्ट की तरह देखने को मिला और फिलहाल यहाँ पर ये रेजिस्टेंस लेकर हमें नीचे आता हुआ नजर आता है। डेली चार्ट पर भी हमें क्लियरली यही पता चलता है कि 1750 से करके 2000 का पहले भी एक जोन देखने को मिला था, फिलहाल भी उसी जोन में स्टॉक ट्रेड कर रहा है और ऑलरेडी मल्टीपल टाइम 1750 से ये रिटर्न होता हुआ नजर आता है और ये सपोर्ट अभी काफ़ी ज़्यादा वीक हो चुका है। अगर ये लेवल टूट जाता है तो हमें अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल सकती है। ये जो लो हमें बनता हुआ नजर आया था ये अप्रॉक्सीमेटली 1715 के आसपास का लो था।
सत्रह सौ सत्रह सौ के आसपास का लो था। तो अगर ये लेवल आपको टूटता हुआ नजर आता है तो अच्छी खासी गिरावट इस स्टॉक में हमें नजर आ सकती है और दूसरे सपोर्ट की तरफ हमें ये स्टॉक बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ से मैं बहुत बड़ा फॉल अभी के लिए एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, उसका एक रीज़न है कि नीचे एक सपोर्ट अब भी बाकी है पंद्रह सौ के आसपास का लेवल, फोर्टीन फिफ्टी से करके फिफ्टीन हंड्रेड, यह भी एक आशा की किरण है, यह भी यहाँ पर यह सपोर्ट हमें बाकी नजर आता है। अगर ये लेवल टूट जाता है तो ये स्टॉक सीधा आपको ग्यारह सौ की तरफ आता हुआ नजर आ सकता है, लेकिन अभी से उसके बारे में सोचने की ज़रूरत मुझे दिखाई नहीं पड़ती है। फिलहाल के लिए तो पंद्रह सौ के आसपास का सपोर्ट एक्सपेक्टेड है। तो जो भी काम करना है तो ये दो लेवल्स को ध्यान में रख के ही करना है। अगर शॉर्ट टर्म या मिड टर्म के लिए हम खरीदारी करना चाहते हैं तो वो तो दो हज़ार के ऊपर ही करनी चाहिए। जब तक ये दो हज़ार के ऊपर सस्टेन नहीं होता है तब तक शॉर्ट टर्म या मिड टर्म के लिए खरीदारी करने से बचना चाहिए। लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें, करंट मार्केट प्राइस एक्चुअली अच्छा है, लेकिन अगर आपने रीसेंट पास्ट में सत्रह सौ पचास से करके दो हज़ार के जोन में अगर आपने खरीदारी की हुई है वो भी सफिशिएंट क्वांटिटी में, तो मेरे हिसाब से अभी फिर से नहीं खरीदना चाहिए, क्योंकि चार्ट पर वीकनेस नजर आती है और प्रोबेबिलिटी ये नजर आती है कि स्टॉक में गिरावट हो सकती है और स्टॉक हमें पंद्रह सौ के लेवल की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। तो वहां पर फिर से आप क्वांटिटी ऐड करने के बारे में सोच सकते हैं। पॉजिटिव्स के बारे में बात करें तो कंपनी के फंडामेंटल्स अच्छे हैं, कंपनी में ग्रोथ अच्छी देखने को मिली है, शेयर होल्डिंग भी हमें अच्छा नजर आता है, मोस्ट ऑफ the analyst भी बुलिश नजर आते हैं, वैल्यूएशन भी हमें डिसेंट नजर आता है। नेगेटिव्स के बारे में बात करें, टेक्निकल्स वीक नजर आते हैं, F I I D I I दोनों का स्टेक भी कम हो रहा है और रिटेलर्स का स्टेक बढ़ता जा रहा है, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न से भी अच्छे संकेत, अच्छा ट्रेंड आपको दिखाई नहीं पड़ता है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या करना चाहिए, शॉर्ट टर्म और मिड टर्म के लिए तो वीक है, अवॉइड करना चाहिए। अगर कोई पोजीशन बना के भी रखी है तो सत्रह सौ के नीचे जाता है तो क्लियरली एग्जिट करना चाहिए। लॉन्ग टर्म के लिए हम खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं क्योंकि कंपनी अच्छी है, लेकिन कब करना चाहिए, पंद्रह सौ के आसपास आता है, वहां पर कुछ स्ट्रेंथ दिखाई पड़ती है तब हम खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं। तब तक के लिए फिलहाल यहाँ पर थोड़ा सा वेट एंड वॉच करना चाहिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपके इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग डिसीजन में आपको ये मदद करता है। Thank you, stay happy, happy investing.